Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए Navratri Special aloo sabudana papad की रेसिपी लेकर आई हूँ। इन पापड़ को स्पेशल व्रत में ही खाया जाता है। इसे बनाना भी बहुत आसान होता है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और मेरे इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। आलू साबूदाने के पापड़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कटोरी साबूदाना, जो कि लगभग 200 से 250 ग्राम है। इसे मैंने लगभग तीन घंटे से भिगो कर रखा हुआ था। ये बड़ी साइज़ के साबूदाना है, इसमें छोटी साइज़ के भी आते हैं। भिगोने का तरीका ये है कि आपको साबूदाने के लेवल से पानी का लेवल एक इंच ज़्यादा रखना होता है। आप इसे दो घंटे भी गलाएंगी तो भी इनफ है। आप चाहें तो इसे रात भर भी भिगो कर रख सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। लेकिन आपको जल्दी है तो आप इसे दो घंटे में भिगो कर भी यूज़ कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे से गल चुके हैं, गल के फूल चुके हैं। और उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिए हैं तीन उबले हुए आलू, जिसके मैंने छिलके उतार लिए हैं। अब इन उबले हुए आलूओं को हम कद्दूकस करेंगे। इन आलूओं को कद्दूकस करने के लिए मेरे पास इस तरह की एक मशीन है, जिसे हम कटर भी बोल सकते हैं। इसमें पाँच छः तरह की चीज़ें होती है, जिससे कि इसमें किसी तरह की कोई गुठली ना रहे। सूखे मसालों में मैंने यहाँ पर लिया है एक टेबलस्पून Sendha namak, आधा टेबलस्पून जीरा, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, लगभग चार से पाँच साबुत लाल मिर्च, जिसको मैंने मिक्सर में अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब सबसे पहले हम इन आलूओं को कद्दूकस करेंगे इस मशीन की हेल्प से। ये देखिए, मैंने आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। ज़रूरत पड़ने पर हम इन मसालों में एक चम्मच काला नमक भी ऐड करेंगे। ये मसाले मैंने व्रत के हिसाब से लिए हैं। मेरे पास अभी हरा धनिया अवेलेबल नहीं है। अगर आपके पास हरा धनिया हो तो प्लीज़ आप उसे बारीक कट करके ज़रूर डालें, इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। मैंने यहाँ पर एक बड़ी सी तपेली ली है। इसके अंदर लगभग डेढ़ लीटर पानी मैंने बॉईल होने के लिए रख दिया है। हमारा पानी जो है बहुत अच्छे से बॉईल हो चुका है। ये देखिए, इसके अंदर अच्छे से बबल्स आने लगे हैं। हमारा पानी अच्छा तेज़ गर्म होना चाहिए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये सारे सूखे मसाले।
इसे लगभग दो से तीन मिनट तक बॉईल होने देंगे। देखिए, लगभग दो से तीन मिनट हो चुके हैं हमारे मसालों को उबलते हुए। अब हम इसके अंदर ये साबूदाने डालेंगे। धीरे धीरे करके हमें इन साबु, सारे साबूदानों को इस पानी के अंदर डाल देना है। हमारा पानी बहुत गर्म है, हमें बहुत ही केयरफुली इन सारे साबूदानों को पानी के अंदर डालना है। ये देखिए, मैंने सारे साबूदाने पानी के अंदर डाल दिए हैं। अब हम इसे अच्छे से हिलाएंगे, क्योंकि साबूदाने एक जगह नीचे जाकर बैठ जाते हैं। हमें इसे अच्छे से हिलाना है ताकि अच्छे से बिखर जाए। देखिए दोस्तों, इन साबूदानों को उबलते हुए लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। आप देख सकते हैं ये साबूदाने जो हैं फूलकर काफ़ी बड़े हो गए हैं। अब इसके अंदर हम ऐड करेंगे ये मैश किए हुए आलू। धीरे धीरे करके हम सारे आलूओं को इसके अंदर डाल देंगे। अब हम इसे भी बहुत अच्छे से हिलाएंगे। इसे कंटिन्यू हिलाते रहना है और लगभग पंद्रह मिनट में हमारा घोल बनकर रेडी हो जाएगा। इस स्टेज पर हम इसमें बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास नहीं है अभी, इसीलिए मैं इसमें नहीं डाल रही हूँ। अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर डालें, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप हरा धनिया स्किप भी कर सकते हैं। हमारे घोल को पकते हुए लगभग दस मिनट हो चुके हैं। देखिए हमारा घोल कुछ इस तरह से गाढ़ा होना स्टार्ट हो गया है। अब हम इसे लगभग पाँच मिनट तक और पकाएंगे। हमें इसे हाई फ्लेम पर ही पकाना है। मैंने इसमें एक चम्मच और काला नमक ऐड किया है।
ये देखिए।
हमारे घोल को पकते हुए लगभग पंद्रह मिनट हो चुके हैं। ये पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये बिल्कुल परफेक्ट है। मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी। हम इसे डायरेक्ट नहीं बनाएंगे, इसे लगभग पंद्रह मिनट तक फैन के नीचे हम इसे ठंडा होने देंगे, जिससे कि ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। ये देखिए पंद्रह मिनट बाद ये पहले से भी और ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। अब हम इसके पापड़ बना सकते हैं। हमारा घोल पापड़ बनाने के लिए पूरी तरह से रेडी है। पापड़ बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक की शीट ली है। आप प्लास्टिक की पॉलीथीन या फिर प्लास्टिक की कोई भी चीज़ ले सकते हैं। मैंने इसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। आपको ऑयल बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, बिल्कुल हल्का हल्का सा ऑयल लगाना है। उसके बाद इस पर एक एक चम्मच घोल को डालना है। इसे शेप देने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसे जैसे ही प्लास्टिक के ऊपर डालेंगे ये ऑटोमेटिक शेप ले लेगा, अगर आपका घोल परफेक्ट होगा तो।
परफेक्ट होने की पहचान ये है कि हमारा घोल ना ही बहुत ज़्यादा लिक्विड होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए। आ, कुछ इस तरह से टपकता हुआ होना चाहिए कि जैसे ही हम इसे शीट पर डालें और ये ऑटोमेटिक अपना शेप ले ले, ना ही बहुत ज़्यादा फैले। हल्के हाथ से हमें इसे चम्मच से घुमाना है जिससे कि ये बिल्कुल परफेक्ट बने। आप देख सकते हैं मैंने इसे कोई स्पेशल शेप नहीं दिया है, इसने ऑटोमेटिक इसका शेप ले लिया है। ये देखिए मैं इस तरह से डाल रही हूँ और ये बिल्कुल मरकरी पारे की तरह लग रहा है। मैंने इसे हल्के हाथ से इस तरह से प्रेस किया है और इसने राउंड शेप ले लिया है। ये देखिए मैंने सारे पापड़ बनाकर रेडी कर लिए हैं। आप देख सकते हैं लगभग 200 ग्राम साबूदाने से कितने सारे, कितने सुंदर पापड़ बनकर रेडी हो गए हैं। मैंने इन्हें धूप में नहीं बनाया है, मैंने इसे फैन के नीचे बैठकर बनाया है। अब हम पूरी रात इसे फैन के नीचे सूखने देंगे और कल हम इसे धूप में सुखाएंगे। ये देखिए हमारे पापड़ सूखने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। हमें हमारे पापड़ को जब तक नहीं पलटना होता है, जब तक कि ये खुद इनकी सरफेस ना छोड़ दे, उसके बाद ही हमें इसकी साइड्स को पलटना होता है और सूखने के बाद ये कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं। आप देख सकते हैं हमारे पापड़ कितने अच्छे बनकर रेडी हुए हैं। अब मैं इन पापड़ को आपको फ्राई करके भी दिखाऊंगी कि फ्राई होने के बाद ये कैसे दिखाई देते हैं या फिर कैसे लगते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। मैंने ऑयल को तेज़ गर्म किया है, उसके बाद इसका फ्लेम लो कर दिया है गैस का। ये देखिए जैसे मैंने पापड़ डाला, हमारा पापड़ जो है कितने अच्छे से फूल कर ऊपर आ गया है। ये देखिए हमारा पापड़ फ्राई होने के बाद कुछ इस तरह से दिखाई देता है। अब हम सारे पापड़ को इसी तरह से डीप फ्राई करेंगे। ये देखिए मैंने अगला पापड़ भी डाल दिया है। ये कितने अच्छे से फूल कर ऊपर आ रहा है। अगर हमारा ऑयल परफेक्ट गर्म होगा तो जैसे ही हम ऑयल के अंदर पापड़ को डालेंगे, हमारा पापड़ फूलकर ऊपर आ जाएगा। मैंने गैस का फ्लेम अभी लो किया हुआ है, मैंने ऑयल को अच्छे से गर्म किया था। मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि फ्राई होने के बाद हमारा पापड़ जो है वो कैसा लग रहा है। ये देखिए ये बहुत ही सुंदर लग रहा है, ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। ये देखिए दोस्तों मैंने सारे पापड़ को फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं हमारे पापड़ दिखने में कितने अच्छे लग रहे हैं। ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। ये व्रत के स्पेशल पापड़ होते हैं। प्लस इनको बहुत ही कम इंग्रेडिएंट के साथ और बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है। इसीलिए प्लीज़ आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। एंड I hope आपको मेरी ये छोटी सी आलू साबूदाने पापड़ की रेसिपी पसंद आई होगी। आप मेरी इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.